नमस्कार साथियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sourabh Talks में स्वागत है। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो भी छात्र छात्रा क्लास ट्वेल्थ में, मैं आप सभी छात्र छात्राओं के लिए हिस्ट्री का मॉडल सैंपल पेपर जो सेट टू है आपका, उसका मैं आपको इस वीडियो में डिस्कशन कराऊंगा। सेट वन का मैंने आपको डिस्कशन करा दिया, अगर आपने वो नहीं देखा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल पर जाके वहाँ पर आपको मिल जाएगा हिस्ट्री सेट वन क्लास ट्वेल्व, ठीक है। तो वहाँ से भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो जैसा कि आप सभी छात्र नियम जानते होंगे कि आपको डेढ़ घंटे का एग्जामिनेशन है, टोटल चालीस क्वेश्चन है, चालीस मार्क्स मिलने वाले, हर क्वेश्चन के लिए आपको एक मार्क्स मिलेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि आपको यहाँ पर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। नहीं आपका कोई यहाँ पर नंबर नहीं कटेगा, गलत क्वेश्चन भी हो जाता है तो नंबर नहीं कटेगा। और आपको हर क्वेश्चन में चार ऑप्शन मिलने वाले, तो कौन सही कौन गलत है आपको बताना है, ठीक है। तो हम लोग समय की बर्बाद नहीं करते, वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए हमारा जो पहला सवाल है कि सिंधु सभ्यता के लोगों का दर्पण किस जो सिंधु जो सिंधु सभ्यता के लोग थे वो किस चीज़ का दर्पण यूज करते हैं, कांच का, तांबा का, सोना का, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो सिंधु सभ्यता के लोग थे वो किसका दर्पण यूज करते हैं, आप मालूम होना चाहिए, तांबा का यूज़ करते थे, यानी जिसे आप कहते हैं इंग्लिश में कॉपर, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा कि सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त तीन मुख वाले एक पुरुष देवता को योगी की मुद्रा में सिंहासन पर बैठे दिखाया गया। जो सिंधु घाटी सभ्यता में थे उसमें क्या तीन मुख वाले एक पुरुष देवता, ठीक है, जिनको योगी की मुद्रा में क्या दिखाया, सिंहासन में बैठे हुए दिखाया गया था, जिसकी पहचान किसने की थी, पशुपति के पशुपति शिव के रूप में की थी, या किसने की थी आपको बताना, जॉन मार्शल ने, आ, व्हीलर ने, या फिर जॉन कनिंघम ने, या फिर विलियम जोन्स ने। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका जॉन मार्शल ने। तो ऑप्शन नंबर हम क्या टिक करेंगे, option number A John Marshall. अगला सवाल है हमारा कि हिंद हड़प्पा सभ्यता का हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था। देखिए ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, आपको मालूम होना चाहिए हड़प्पा सभ्यता का जो सबसे बड़ा जो नगर था वो क्या था, मोहनजोदड़ो था। तो इसका मैं डायरेक्ट आंसर टिक कर दूँ, थ्री का ए हो जाएगा। अगला सवाल हमारा सिंधु घाटी सभ्यता में हल के प्रमाण। देखिए जो सिंधु घाटी सभ्यता जिसे आप Indus Indus valley civilisation English में कहते हैं, कि हल के प्रमाण किस स्थान से प्राप्त हुए, हड़प्पा, रोपड़, कालीबंगा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो हल के जो प्रमाण हमें मिले थे वो कहाँ से मिले थे, कालीबंगा जो स्थान है वहाँ से हमें प्राप्त हुए थे। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी। अगला सवाल हमारा हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के बीच की दूरी कितनी। देखिए जो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के बीच में जो डिस्टेंस है वो आपको बताना है कि यहाँ पे कितनी दूरी है, तीन सौ तिरासी किलोमीटर, चार सौ तिरासी किलोमीटर, पाँच सौ तिरासी किलोमीटर और छः सौ तिरासी किलोमीटर। तो देखिए इन दोनों स्थानों के बीच में दूरी कितनी मालूम होना चाहिए, चार सौ तिरासी किलोमीटर दूरी थी, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा हमारा, बी। अगला सवाल है कि देखिए सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी थी। जो सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी क्या थी, लोथल हड़प्पा, लोथल कालीबंगा, हड़प्पा मोहनजोदड़ो या फिर मोहनजोदड़ो रंगपुर। तो देखिए ये क्या था आपका, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो ये क्या था आपका, जुड़वा राजधानी थी, यानी option number C correct answer हो जाएगा। अगला सवाल हमारा कि निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण के मुख्य रूप में किया गया था। आपका सेलखड़ी जिसे आप स्टेटाइट कहते हैं, कांसा या फिर तांबा या फिर लोहा। इन किस पदार्थ का योग जो हड़प्पा काल की मुद्रा यानी जो आपके कॉइन्स बनते थे, ठीक है, उनमें सबसे ज़्यादा मुख्य रूप में किया गया था, ये आपको बताना है। तो देखिए क्या हुआ था, जो सेलखड़ी है जिसे आप स्टेटाइट कहते हैं वो सबसे ज़्यादा यूज हुआ था मुद्रा बनाने में। ऑप्शन नंबर एक क्या हो जाएगा इसका सही जवाब।
अगला जो हमारा सवाल है, हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन किस प्रकार, जो हड़प्पा सभ्यता था, जो आपका हड़प्पा सिविलाइजेशन था, उसमें प्रशासन किस प्रकार था? राजतंत्र था, लोकतांत्रिक था, नगर पालिका जैसे था, या इनमें से कोई नहीं? तो आप सभी छात्र छात्रों ने पढ़ा होगा कि हड़प्पा जो सभ्यता उसमें प्रशासन किस चलता था, नगर पालिका सिस्टम जैसे चलता था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ क्या हो जाएगा, सी सही होगा। अगला सवाल हमारा कि हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार, जो हड़प्पा सभ्यता की जो पूरा एरिया था वो किस आकार का था, वर्गाकार, आयताकार, त्रिभुजाकार या फिर आपका गोलाकार। तो देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा त्रिभुजाकार। जो संपूर्ण क्षेत्र था उसका जो आकार था वो कैसा था, त्रिभुजाकार। अगला सवाल है, हड़प्पा कालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? तांबा, स्वर्ण, चांदी या फिर लोहा। जो हड़प्पाकालीन सभ्यता में जितने भी स्थान मिले, ठीक है, उस स्थल में हमको किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई आपको बताना है। तो देखिए अभी तक हमें क्या नहीं प्राप्त हुआ, लोहा, ठीक है, आयरन की अभी तक प्राप्ति नहीं हुई वहाँ से, यानी ऑप्शन नंबर डी सही जवाब है। अगला सवाल है, मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की? आप ये तो बेसिक क्वेश्चन है कि मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की, आपको मालूम होना चाहिए। इसका आंसर क्या हो जाएगा, चंद्रगुप्त मौर्य, यानी ऑप्शन नंबर बी। देखिए मेघदूत, मेघदूतम के लेखक कौन थे, ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन है, भास, कालिदास, अश्वघोष या फिर विशाखदत्त। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा मालूम होना चाहिए, कालिदास ने क्या की थी, जो मेघदूत थे, मेघदूतम के लेखक कौन है, कालिदास। अगला सवाल है, मौर्य काल में गुप्तचरों को क्या कहा जाता था? गुणपुरुष, गुप्तचर, संस्था एवं संचार या फिर खाजी। तो देखिए जो मौर्य काल में गुप्तचर थे उनको क्या कहते थे, उनको कहते थे गुणपुरुष, यानी ऑप्शन नंबर ए सही जवाब होगा। हमारा अगला जो सवाल है कि मौर्य वंश की स्थापना कब हुई थी, ठीक है, 322 ईस्वी पूर्व, 305 ईस्वी पूर्व या फिर दो सौ इकसठ इकसठ ईस्वी पूर्व या फिर आपका एक सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व। तो देखिए जो मौर्य वंश की स्थापना हुई थी वो हुई थी 322 ईस्वी पूर्व, यानी ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, सही जवाब। अगला सवाल है, मेगास्थनीज की पुस्तक को किस नाम से जाना जाता है? मुद्रा राक्षस, इंडिका, अर्थशास्त्र या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए मेगास्थनीज की जो पुस्तक थी उसको किस नाम से जाना जाता था, इंडिका नाम से जाना जाता है, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही जवाब हो जाएगा। अगला है देखिए कि कौशल की राजधानी, देखिए मालूम होना चाहिए कि कौशल की राजधानी क्या थी, पाटलिपुत्र, श्रावस्ती, वाराणसी या इनमें से कोई नहीं। जो कौशल की राजधानी थी वो क्या थी आपकी, श्रावस्ती, यानी ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, सही जवाब। अगला है कि कलिंग का जो युद्ध हुआ था कब हुआ था, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व, दो सौ पचास ईसा पूर्व, दो सौ सैंतालीस ईसा पूर्व या फिर दो सौ छत्तीस ईसा पूर्व। तो देखिए जो कलिंग का युद्ध हुआ था वो कब हुआ था आपका, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व हुआ था, यानी ईसा मसीह जन्म से पहले हुआ था, यानी दो सौ इकसठ, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही जवाब। देखिए आपको मालूम होना, ये आपका हिस्ट्री का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, हर एग्जाम में मोस्टली पूछे जाते हैं कि भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी करने जो शासक था वो कौन था, गुप्त था, मौर्य था, शुंग था या फिर हिंद यूनानी था। तो देखिए भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के किसने जारी किए थे, वो हिंद यूनानी शासकों ने किए थे, यानी क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब।
अगला है मथुरा किसकी राजधानी थी? सुरसेन की, मगध की, कंबोज की या फिर मलल की। तो देखिए जो मथुरा मथुरा है वो किसकी राजधानी थी? आपके सुरसेन की राजधानी थी। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? सही जवाब। अगला सवाल है विमान मंदिर के किस भाग को कहा जाता है? देखिए जो विमान है वो मंदिर के किस भाग को कहा जाता है आपको बताना। प्रवेश द्वार को कहा जाता है, चार दीवारी को, या गर्भगृह के ऊपर की आकृति को, या फिर सभागृह को। तो देखिए जो विमान है वो मंदिर का कौन सा भाग होता है? वो गर्भगृह जो होता है वो ऊपर की आकृति होती है ना, उसको क्या कहते हैं हम? विमान कहते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब। अगला है कि बौद्ध दर्शन किसमें संकलित था, ठीक है। जो बौद्ध दर्शन है किसमें संकलित था ये आपको बताना है। सुत्त पिटक में, विनय पिटक में, अधिधम सॉरी अभिधम्म पिटक में, या डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए बौद्ध दर्शन है वो किसमें किसमें संकलित था? आपका जो सुत्त पिटक है उसमें संकलित था। इन ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? सही जवाब। अगला सवाल है भगवान बुद्ध का जो जन्म हुआ था किस देश में हुआ था? भारत, नेपाल, पाकिस्तान या फिर चीन। देखिए जो गौतम बुद्ध है उनके जो उनका जो जन्म हुआ था भगवान बुद्ध का वो कहाँ हुआ था? नेपाल में हुआ था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा हमारा सही जवाब। अगला सवाल है कि महावीर, जो महावीर जैन थे उनकी मृत्यु कहाँ हुई थी? श्रवण बेलगोला में, लुम्बिनी में, पावापुरी या फिर पाटलिपुत्र। तो देखिए जो महावीर जैन थे उनकी मृत्यु कहाँ हुई थी? पावापुरी में। ऑप्शन नंबर सी क्या होगा इसका सही जवाब। अगला सवाल हमारा त्रिरत्न सिद्धांत, सम्य ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण किस धर्म की महिमा है? जैन धर्म, ईसाई धर्म, इस्लाम धर्म या फिर आपका बौद्ध धर्म। तो देखिए किस धर्म की महिमा है आपके? जैन धर्म की। यानी ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा सही जवाब। महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ? देखिए 540 ईसा पूर्व, 540 ईस्वी, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व या फिर पाँच सौ तिरसठ ईस्वी। तो देखिए जो महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था आपका? 540 ईसा पूर्व हुआ था। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा सही जवाब। महात्मा बुद्ध के प्रिय शिष्य का नाम क्या था? याद रखिएगा आनंद, जामिल या फिर उपाली या फिर श्रीपुत्र। तो महात्मा बुद्ध के जो प्रिय शिष्य थे वो कौन थे आपके? ये थे आपके आनंद, ठीक है। क्या नाम था उनका? आनंद। अगला सवाल है कि जैन परंपरा के अनुसार प्रथम तीर्थंकर कौन थे? देखिए जो जैन परंपरा है उनके अनुसार प्रथम तीर्थंकर कौन थे? वो थे ऋषभदेव, यानी ऑप्शन नंबर ये क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। लेकिन जो चौबीसवें तीर्थंकर थे वो थे भगवान, जो आपके महावीर जैन थे वो थे क्या थे आपके चौबीसवें तीर्थंकर। देखिए अगला जो क्वेश्चन इसी पे है कि जैन धर्म के अंतिम एवं चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? देखिए जैन धर्म का जो आपका लास्ट और आपका चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? वो थे वर्धमान, ठीक है, महावीर, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी सही जवाब हो जाएगा। लेकिन प्रथम तीर्थंकर पूछेगा तो हम क्या टिक करें? ऋषभदेव टिक करें, ठीक है। अगला सवाल है कि आईनी अकबरी के लेखक कौन थे? फैजी, अबुल फजल, टोडरमल या फिर आपका बीरबल। तो देखिए जो आईनी अकबरी है वो किस, कौन, उसमें किस, किसने लिखा था आपको बताना है। तो किसने लिखा था आपका? अबू अबुल फजल ने लिखा था। ऑप्शन नंबर भी क्या होगा सही जवाब। अगला सवाल है कि आईने दल द साला पद्धति के प्रतिपादक कौन थे? राजा टोडरमल, राजा बीरबल, अबुल फजल या फिर फैजी। तो देखिए इसका जो आंसर होगा आईने द, द साला पद्धति के प्रतिपादक कौन थे? राजा टोडरमल, जो क्या थे अकबर के जो वित्त मंत्री थे शायद, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा सही जवाब।
अगला सवाल है कि अकबर कालीन साम्राज्य के बारह प्रांतों की विस्तृत संरचना आईने अकबरी के किस भाग में सम्मिलित की गई है? जो अकबर कालीन साम्राज्य में बारह प्रांत थे उसकी जो डिटेल दिए हुए हैं वो आईने अकबरी के किस भाग में ये आपको बताना है। मंजिल आबादी, सिपा आबादी, मुल्क आबादी अड्डी, इनमें से कौन है? तो देखिए ये किसमें बताया गया, किसमें दी गई है आपका, ये है मुल्क आबादी जो है उसमें दी गई है। अगला सवाल है अकबर ने फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना का निर्माण कब करा? पंद्रह सत्तर, पंद्रह पचहत्तर, पंद्रह अस्सी या फिर पंद्रह सौ पचासी। तो देखिए अकबर ने फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना का निर्माण कब करवाया था आपका? ये करवाया था पंद्रह सौ पचहत्तर में करवाया था, यानी ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा सही जवाब। अगला क्वेश्चन है बाबर द्वारा रचित तुजक ए बब, ए, ए बाबरी यानी इसे बाबरनामा कहते हैं, किस भाषा में लिखा है? अरबी, फारसी, तुर्की या फिर हिंदी। तो देखिए ये किस भाषा में था आपका? तुर्की भाषा में। तो ऑप्शन नंबर सी क्या होगा सही जवाब। अगला है कि बादशाहनामा के रचयिता कौन है? अबुल फजल, अब्दुल हमीद लाहौरी, फैजी या फिर जहांगीर। तो देखिए बादशाहनामा के रचयिता कौन है आपके? ये है Abdul Hamid Lahori. Option number B क्या होगा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है कि अकबर का जन्म 1542 में किस स्थान पर हुआ? आगरा, जयपुर, कोट या फिर आपका कलानौर। तो देखिए अकबर का जन्म 1542 में कहाँ हुआ था? ये हुआ था आपका जाके अमरकोट में, यानी ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा सही जवाब। अगला क्वेश्चन नीचे देखिए मैं बताया था अकबर का वित्त मंत्री कौन था? ये था आपका टोडरमल, यानी क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब। अगला क्वेश्चन हमारा कि कृष्णदेव राय नाम सुना है आपने, किस वंश से संबंधित है? सुगम वंश, सालू वंश, तुलुव वंश या फिर आरवीडु वंश। तो देखिए यह किस वंश संबंधित? तुलुव वंश से क्या थे संबंधित है राजा कृष्णदेव राय। अगला क्वेश्चन है कि विजयनगर साम्राज्य का सर्वश्रेष्ठ शासक कौन था? देखिए जो विजय विजयनगर साम्राज्य है उसका सबसे जो शासक है वो कौन था? हरिहर था और देवराय प्रथम था, देवराय द्वितीय था या फिर कृष्णदेव राय थे। तो देखिए इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा आपका? कृष्णदेव राय होगा सही आंसर। अगला सवाल है बहमनी साम्राज्य की स्थापना कब हुई? तेरह सौ छत्तीसवीं, तेरह सौ चालीसवीं, तेरह सौ सैंतालीसवीं या फिर तेरह सौ पचासवीं में। तो ये कब हुआ था आपका जो ब्राह्मणी साम्राज्य की स्थापना कब की गई थी? स्थापना कब हुई थी? तेरह सौ सैंतालीसवीं में, यानी option number C correct answer होगा। अगला है कि यूनेस्को ने हम्पी को, जो यूनेस्को है वो आपका हम्पी को विश्व पुरातत्व स्थल कब घोषित किया था? पंद्रह सौ छियासी, उन्नीस सॉरी, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ छियानवे, दो हज़ार छः या फिर दो हज़ार सोलह। तो देखिए जो हम्पी को यूनेस्को ने कब विश्व पुरातत्व स्थल कब घोषित किया था? उन्नीस सौ छियासी में। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका सही जवाब हो जाएगा। तो देखिए ये थे आपके हिस्ट्री के सेट टू के टोटल फोर्टी क्वेश्चंस के मैंने आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दिए विद डिस्कशन। तो अगर आपको बाकी सेट के भी अगर चाहिए डिस्कशन चाहिए, ठीक है, विद सॉल्यूशन, तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए हाँ सर मुझे चाहिए, तो तभी मैं आप सभी छात्र छात्राओं को क्या करूँगा, पूरा हिस्ट्री का जो सेट फाइव तक ट्वेल्थ का आपको इलेवंथ का भी प्रोवाइड करूँगा, चिंता नहीं करिए, इलेवंथ का भी जल्द हमारे चैनल पर आ जाएगा, सेट टू भी उसका डिस्कशन कर दूंगा मैं आपको। तो ये था फिलहाल अभी हिस्ट्री का सेट टू का आपका जो क्लास ट्वेल्व के छात्र छात्रा है उनका सेट डिस्कशन। तो आशा करता हूँ कि आपको ये डिस्कशन अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि आपको भी पता है कि इन सब वीडियो को बनाने में, ठीक है, कितनी मेहनत लगती है, चालीस क्वेश्चन के डिस्कशन करने में कितना टाइम लगता है, कितनी मेहनत है, ठीक है। तो ये वीडियो जितना हो सके अपने दोस्तों को जरूर शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।